दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर,
एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं है, जेडीयू के बाद अब शिवसेना नाराज, जानिए पूरा मामला क्या है। जी हां दोस्तों, एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं है, जेडीयू के बाद अब bjp के सहयोगी पार्टी शिवसेना नाराज चल रही है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पद को लेकर के शिवसेना और bjp में मनमुटाव है। राज्य में इसी साल विधानसभा चुनाव होने वाला है। दोनों पार्टी अपना अपना मुख्यमंत्री चाहती है। शिवसेना ढाई ढाई साल का फॉर्मूला चाहती है, वहीं amit shah महाराष्ट्र में bjp का मुख्यमंत्री चाहते हैं। शिवसेना ने कहा है कि amit shah से कहा था कि दोनों दलों में जिम्मेदारियां बराबर बांटी जाए, ऐसे में मुख्यमंत्री पद का कार्यभार भी बराबरी से बांटा जाएगा। उन्होंने कहा है कि हमें amit shah जी पर पूरा भरोसा है, आखिरकार निर्णय amit shah और उद्धव ठाकरे को ही लेना है। आपको बता दें कि बिहार में bjp के सहयोग से चल रही सरकार जेडीयू का कोई भी मंत्री केंद्र सरकार में शामिल नहीं है। हालांकि नीतीश कुमार ने यह साफ कर दिया है कि हम पहले से भी साथ थे और आगे भी साथ रहेंगे। नीतीश कुमार ने कहा था कि जेडीयू के किसी भी नेता को केंद्र में मंत्रिमंडल न देने पर मुद्दा अब खत्म हो गया है। उन्होंने कहा है कि केंद्र में bjp की अपनी बहुमत की सरकार है और सरकार चलाने के लिए उनको किसी सहयोगी दल की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर भविष्य में ध्यान में रखते हुए केंद्र और बिहार सरकार साथ मिलकर के काम करती है तो बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर के नीतीश कुमार ने कहा है कि अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में जेडीयू और bjp साथ मिलकर के लड़ सकती है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है व्हाट्सएप का सबसे कमाल फीचर, अब बोलकर टाइप करें मैसेज। जी हाँ दोस्तों, अगर आप व्हाट्सएप पर टाइप करने से बचना चाहते हैं या फिर अब आप बोर हो चुके हैं तो व्हाट्सएप का माइक फीचर आपको, वैसे तो यह डिस्कनेक्शन फीचर पहले से ही गूगल असिस्टेंट या फिर सीसी में उपलब्ध था, हालांकि यह फीचर अब व्हाट्सएप ने अपने इन बिट्स में भी शामिल कर दिया है। फीचर का इस्तेमाल, इन डिस्कनेक्शन फीचर का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप खोले और फिर अपने फोन में माइक आइकन को सिलेक्ट करने के बाद मैसेज को डिटेक्ट करना शुरू कर देते हैं और अब आप जानेंगे कि मैसेज आप जो बोलेंगे वो हो जाएगा। अब मैसेज भेजने के लिए आपको एडिटिंग भी कर सकते हैं, हालांकि इसके लिए आपको टाइप करनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है अमिताभ बच्चन का ट्विटर हैंडल हुआ है कि हैकर्स ने प्रोफाइल फोटो में लगाए पाकिस्तानी पीएम Imran Khan की फोटो। जी हाँ दोस्तों, अमिताभ बच्चन का Twitter handle pro Pakistani Turkish hackers group Aidil team ने हैक कर लिया है। हैकर्स ने अमिताभ बच्चन का बायो भी बदल दिया है और उसमें लव पाकिस्तान लिखा नजर आ रहा है। हैकर्स ने अमिताभ बच्चन के अकाउंट को हैकर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan की तस्वीर लगा दी है। हालांकि अब उनका रिकवर कर लिया गया है अकाउंट। हैकर्सों द्वारा की गई यह सभी ट्वीट उनके अकाउंट से हटा दी गई है। मुंबई पुलिस ने इस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच शुरू कर दी है। आयदिल टीम ने अमिताभ बच्चन का ट्विटर हैंडल से कई ट्वीट किए हैं, जो पहले पोस्ट में लिखा है, ये दुनिया के लिए चेतावनी है, टर्किश फुटबॉलर्स के प्रति आयरलैंड रिपब्लिक का बर्ताव सही नहीं है। मुंबई पुलिस की पीआरओ के अनुसार उन्होंने इस पूरे मामले में मुंबई पुलिस की साइबर सेल को अवगत करा दिया है। साइबर सेल यह पता करने की कोशिश कर रही है कि अमिताभ बच्चन का ट्विटर हैंडल को किसने और कहां से हैक कर लिया है। आपको बता दें कि पिछले साल अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन का भी ट्विटर हैंडल हैक किया गया था। मिली जानकारी के अनुसार बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन का ट्विटर हैंडल पाकिस्तान के समर्थक तुर्की के साइबर आर्मी अल्दियादिर टीम के हैकर्स ने यह कर लिया है। इससे पहले इनके वरिष्ठ अभिनेता अनुपम खेर का भी ट्विटर हैंडल हैक हो चुका है। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन का ट्विटर प्रोफाइल से फोटो में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की तस्वीर लगा दी गई है। इससे पहले फिल्म अभिनेता और भाजपा सांसद के पति अनुपम खेर, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के नेता और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव और वरिष्ठ पत्रकार और सांसद स्वपन दास गुप्ता के ट्विटर अकाउंट भी हैक होने के बाद ट्विटर को उन्हें अस्थायी तौर पर बंद कर दिया था। खातों को कथित रूप से तुर्की साइबर सेल अल्दिया टीम ने वो हैक किया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, हार की समीक्षा के लिए इकट्ठा हुए Congress नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया से भीड़ पड़े। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में Congress की हाल की समीक्षा के लिए इकट्ठा हुए Congress नेता मंगलवार को आपस में भिड़ पड़े। Congress नेता आपस में तो भिड़ ही गए हैं और साथ ही पार्टी के उत्तर पश्चिमी प्रदेश के प्रभारी और महासचिव ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी भिड़ पड़े हैं। हाल ही की समीक्षा के लिए Congress के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के 10 जिलों के नेताओं को बुलाया गया था। बैठक दिल्ली के गुरुद्वारा रकाबगंज परिषद में हो रही थी। मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि पहले Congress नेता परिषद के अंदर आपस में भिड़े और ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ भी तू-तू मैं-मैं करने लगे। आपको बता दें कि वहीं Congress नेता सिर्फ परिषद के ही अंदर ही नहीं भिड़े, बल्कि परिषद के बाहर भी एक दूसरे से भिड़ते दिखे और बैठक के बाद कैंपस में आकर के वो जमकर के हंगामा भी करने लगे। लोकसभा चुनाव में गाजियाबाद लोकसभा सीट से Congress उम्मीदवार डॉली शर्मा के पिता और शहर Congress अध्यक्ष नरेंद्र भारद्वाज पार्टी के गाजियाबाद जिले अध्यक्ष हरेंद्र कसाना के साथ वो उलझते दिखे। आज की समीक्षा के लिए बैठक पश्चिमी उत्तर प्रदेश के 10 जिलों की थी और सिंधिया और राज बब्बर ने 10 जिलों के प्रत्याशियों और पूर्व विधायक, पूर्व सांसदों और पदाधिकारियों की समीक्षा बैठक बुलाई थी। अगली बैठक 14 जून को लखनऊ में होने वाली है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, आरबीआई ने आरटीजीएस और एनईएफटी से शुल्क हटाने का बैंकों को दिया निर्देश, कहा 1 जुलाई से अमल में लाए जाए आदेश। जी हां दोस्तों, real time gross settlement system और national electronic fund transfer system के जरिए ऑनलाइन फंड ट्रांसफर के लिए 1 जुलाई से आपको कोई शुल्क नहीं देना होगा। देश में डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए आरबीआई ने आरटीजीएस और एनईएफटी सिस्टम पर उसके द्वारा लगाए जाने वाले शुल्क को समाप्त करने की घोषणा कर दी है। इसके अलावा आरबीआई ने सभी बैंकों से निर्देश इसे 1 जुलाई से अमल में लाने को कहा है। आपको बता दें कि अभी तक आरबीआई अपने आरटीजीएस और एनईएफटी सिस्टम के जरिए किए जाने वाले लेन देन के लिए बैंकों से न्यूनतम शुल्क वसूलता था। बैंक इस शुल्क का भार अपने ग्राहकों पर डालते थे।
आरटीजीएस का इस्तेमाल बड़ी राशि को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है, जबकि एनईएफटी का इस्तेमाल छोटी राशि को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है। एनआईईएफटी का राष्ट्रीय पेमेंट सिस्टम, जिसके तहत कोई फंड ट्रांसफर कर सकता है, इस स्कीम के तहत व्यक्ति, फर्म और कॉरपोरेट किसी भी बैंक ब्रांच से किसी दूसरे व्यक्ति, फर्म या कॉरपोरेट के बैंक अकाउंट में इलेक्ट्रॉनिक तरीके से पैसा ट्रांसफर कर सकता है। आपको बता दें कि आरबीआई के वेबसाइट के मुताबिक एनईएफटी शुल्क का विवरण किस प्रकार था। धन प्राप्त करने वाले लाभार्थी का कोई शुल्क नहीं लगता था, धन भेजने वाले का भी कोई शुल्क नहीं लगता था। दस हजार रुपए तक के ट्रांसफर पर अधिकतम अढ़ाई रुपया और जीएसटी लगता है। दस हजार रुपए से अधिक और एक लाख रुपए तक के फंड ट्रांसफर पर अधिकतम पांच रुपया और जीएसटी लगता है। एक लाख रुपए से अधिक लेकिन दो लाख रुपए से कम के ट्रांसफर पर अधिकतम पंद्रह रुपया और जीएसटी लगता है और दो लाख से अधिक के फंड ट्रांसफर पर अधिकतम पच्चीस रुपया और जीएसटी लगता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ऑस्ट्रेलिया में भारतीयों ने मचाई धूम, सात लोगों को मिला सबसे बड़ा सम्मान। जी हाँ दोस्तों, भारतीय मूल की सात ऑस्ट्रेलियाई लोगों को चिकित्सा, संगीत, शिक्षा और वित्त के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए ऑस्ट्रेलिया का शीर्ष सम्मान प्रदान किया गया। इसमें तीन महिलाएं शामिल हैं। ये पुरस्कार सोमवार रात आयोजित एक कार्यक्रम में प्रदान किया गया। महारानी एलिजाबेथ के जन्मदिन के अवसर पर दिए जाने वाला यह सम्मान करीबन एक हजार से अधिक लोगों को जो कि ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं उनको प्रदान किया गया है। इसमें चालीस प्रतिशत महिलाएं शामिल हैं। Monash Alfred psychiatry research centre की निर्देशक जयश्री कुलकर्णी को चिकित्सा के क्षेत्र में योगदान के लिए medal of the award of Australia और जयश्री रामचंद्रन को परफॉर्मिंग आर्ट के रूप में, जबकि विनीता हार्दिकर को चिकित्सा के क्षेत्र में योगदान के लिए ओ ए से सम्मानित किया गया। इसके अलावा शशिकांत कोचर को परामर्श कार्यों के लिए, अरुण कुमार को वित्त क्षेत्र, कृष्णा धाना को नवीनतम पल्ली की बहुसंस्कृति और महात्रिवंती को संपत्ति उद्योग के क्षेत्र में उनको योगदान के लिए ओ एम के से सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि महारानी एलिजाबेथ के जन्मदिन के अवसर पर दिया जाने वाला यह सम्मान करीबन एक हजार लोगों से अधिक जो कि ऑस्ट्रेलियाई को दिया गया है। इसमें से चालीस प्रतिशत महिलाएं भी शामिल हैं। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री केविन रड और अभिनेता ह्यूग जैकमैन को शीर्ष नागरिक सम्मान कंपेनियन ऑफ the award से, जबकि फिल्म अभिनेता एरिक बाना को मेंबर ऑफ the award से सम्मानित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान के पीएम Imran Khan बोले देश चलाने के लिए नहीं है पर्याप्त पैसा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि पाकिस्तान में मंगलवार को बजट पेश किया गया है। बजट में पेश होने वाले एक दिन से पहले यानी सोमवार को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan ने लोगों से अपील की है। Imran Khan ने कहा है कि आप सभी से मेरी अपील है कि संपत्ति घोषित स्कीम में हिस्सा ले। Imran Khan ने कहा है कि पिछले दस वर्षों में पाकिस्तान का कर्ज छह हजार अरब से बढ़कर के तीस हजार अरब रुपए तक पहुंच गया है। उन्होंने कहा है कि अगर आप टैक्स नहीं देते हैं तो हम देश चलाने के लिए आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तीस जून के बाद आपको यह मौका नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा है कि जो हम सालाना टैक्स जमा करते हैं जो करीबन चार हजार रुपए अरब है, उसमें से आधा टैक्स इस कर्ज के किस्तें अदा करने में ही चली जाती है।
जो बाकी पैसा बचता है उससे यह मुल्क अपने खर्चे पर पूरा नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान बदकिस्मती से दुनिया का ऐसा देश है जहां दुनिया में सबसे कम टैक्स दिया जाता है, लेकिन उस चंद मुल्कों में से जो सबसे ज्यादा खैरात देते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर जज्बा आ जाए तो कम से कम हम दस हजार अरब रुपए इस साल इकट्ठा कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर हम टैक्स नहीं देंगे तो अपने मुल्क को ऊपर नहीं उठा सकते हैं और हम अपने मुल्क को नहीं बदल सकते हैं।